साल दो हजार चौबीस का आखिरी चंदर ग्रहन 18 सितंबर दो हजार चौबीस को लगने जा रहा है। इसके साथ ही आज यानी 17 सितंबर से पित्री पक्ष का भी आगाज हो गया है। चंद्र ग्रहन और पित्री पक्ष दोनों ही हिंदू धर्म में बड़ा महत्व रखते हैं। ऐसे में चंद्र ग्रहन का पित्री पक्ष पर क्या असर पढ़ने वाला है? किस समय पित्रों की पूजा करना सही होगा? आईए जानते हैं। उज्जन के पंडित आनत भारदवाद से खास पातचीत की है। पहले ये जान लेते हैं कि चंद्र ग्रहन किस समय लगने वाला है? 18 सितंबर 2024 को लगने वाला चंद्र ग्रहन सुबह 6 बचकर 12 मिनट बजे शुरू होगा और इसका समापन सुबह 10 बचकर 17 मिनट बजे होगा। चंद्र ग्रहन के परमग्रास का समय सुबह आठ बचकर 14 मिनिट बजे होगा, यह ग्रहन कुल 4 घंटे 5 मिनिट तक रहेगा, और इसके बाद ग्रहन समाप्थ हो जाएगा, सूतक काल वह समय होता है, जब ग्रहन से 9 घंटे पहले का समय होता है, इस दोरान कोई भी धार्मिक य का कनेक्शन समझते हैं, वैदिक पंचांग के अनुसार भादरपद माह की पूर्णिमा तिथी 17 सितंबर को सुबह 11 बजकर 24 मिनट से शुरू होगी, पूर्णिमा तिथी का समापन 18 सितंबर को सुबह 8 बजकर 4 मिनट पर होगा, पूर्णिमा श्राद 17 सितंबर को किया जाएगा, वही प्रतिप्ता तिथी की श्राद तिथी 18 सितंबर को पढ़ रही है, बता दें कि श्र उटूबर दो हजार चॉबीस तक चलेगा इस साल पित्रिपक्ष में 18 सितंबर को चंद्र ग्रहन लगने जा रहा है साल का दूसरा चंद्र ग्रहन भारतिय समयानुसार 18 सितंबर को सुबह शूने 6 बचकर 12 मिनट से शुरू होकर सुबह 10 बचकर 17 मिनट तक रहेगा इस ग्रहन का भारत पर कोई असर नहीं पड़ेगा फिर भी श्राद करने वाले व्यक्ति को ध्यान रखना चाहिए कि ग्रहन काल समाप्त होने तक उन्हें श्राद नहीं करना चाहिए उन्होंने ग्रहन के मोक्षकाल की समापती के बाद ही प्रतिपता का श्राद शुरू करना ही ठीक रहेगा